हमारे बच्चों की हेल्थ को लेके हमें बहुत टेंशन होती है। तो चलिए आज टेंशन का हल लाई हूँ। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ अंडा पराठा। तो बहुत इजी तरीके से और थोड़ा अलग तरीके से हमने बनाया है ये अंडा पराठा। खाने में भी बहुत टेस्टी और बच्चों को पूरा पोषण मिलेगा और बच्चे बहुत चाव से खाएँगे, मन लगा के और पूरा पराठा चट कर जाएँगे और और मांगेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी फटाफट से टेस्टी पराठे की।
हाय फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे। मैं हूँ रेखा और रेखा की रेसिपी में आपका बहुत बहुत दिल से स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी और चलते हैं अपनी किचन की ओर।
अंडा पराठा बनाने के लिए हमने लिया है ये एक कप चावल का आटा। ये मार्केट में ईजली मिल जाता है और नहीं तो आप चावल को घर पे भी पीस सकते हैं साफ़ करके। तो एक कप हमने ये आटा ले लिया। हाफ़ टी स्पून इसमें हम गरम मसाला घेरते हैं। हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार घेर सकते हैं। एक प्याज ली है हमने जो छोटे टुकड़ों में काट ली है, इसको घेर देते हैं। और तीन हमने हरी मिर्च ली है, इसको भी हम घेर देते हैं, छोटे पीसों में काट ली हैं, ये भी घेर देते हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और आप चाहें तो ना घेरें क्योंकि बच्चों को नहीं पसंद होता है। तो एक टमाटर लिया है, वो हमने छोटे पीसों में काट लिया है। एक शिमला मिर्च है, उसको भी काट लिया है हमने छोटे पीसों में। इसमें घेर देते हैं अब दो अंडे फोड़ के, और सब्ज़ी आपको और भी पसंद हो तो और भी घेर सकते अब हमें अच्छे से फेंटना है तो हम अच्छे से फेंट लेते हैं, तेज़ तेज़ थोड़ा हाथ चलाते हुए, और अच्छे से हम देखिए फेंट रहे हैं। जैसे आप भी इसी तरीके से फेंटिएगा। जितना हम फेंटेंगे उतना ही हमारा पराठा टेस्टी बनेगा। और इस तरीके से हाथ हमें चलाते हुए अच्छे से फेंट लेना है अपने मिक्सचर को। वन टीस्पून का तिहाई हिस्सा हमने लाल मिर्च पाउडर गिर दिया है इसमें। आप चाहें तो गेरिए, नहीं तो नहीं गेरिएगा, लेकिन इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये हमने जीरा पाउडर लिया है, हाफ वो हाफ टी स्पून, इसको भी घेर देते हैं। और सारे मसालों को, सब्जियों को अच्छे से फेंटना है हमें, तो अच्छे से फेंटते हुए देखिए हमने फेंट लिया है। सा हम इसमें पानी घेरते हैं अपनी ज़रूरत के अनुसार, क्योंकि हमने इसमें चावल का आटा गिरा है तो इसमें अच्छे से हमें थोड़ा सा, थोड़ा हमारा पतला ही रहना। तो देखिए मिक्सचर हमारा तैयार हो चुका है। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं, जिससे हमारा चावल का आटा थोड़ा इसमें मैच हो जाएगा और फूल। पाँच मिनट हो चुके हैं और अपने मिक्सचर को देख लेते हैं। तो देखिए हमारा मिक्सचर एकदम तैयार है पराठा बनाने के लिए। तो अब चलिए तवा चढ़ा देते हैं गैस पे। गैस पे का तवा चढ़ा दिया है और गैस को मीडियम ही रखा है। वन टीस्पून इस पर हमने ऑयल गिरा है, ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं। और चारों तरफ हमें अपने तवे को अच्छे से ग्रीस कर लेना है। तो देखिए हमने ग्रीस कर लिया है अच्छे से तवा। तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब इस पे अपना मिक्सचर घेर देते हैं। तो इस तरीके से हम किसी चम्मच की मदद से फैला लेते हैं अपने मिक्सचर को।
सारे मिक्सचर को अच्छे से हमें फैला लेना है और देखिए टेढ़ा वेढ़ा होने की टेंशन मत लीजिएगा, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा तो हो सकता है ये। तो इस तरीके से हमने फैला लिया है और इसे एक मिनट के लिए हम पकने के लिए एक तरफ़ से छोड़ते हैं। टेस्ट बढ़ाने के लिए अब ऊपर से धनिया की पत्तियाँ घेर देते हैं हम, जिससे हमारा पराठा देखने में भी अच्छा लगेगा। एक मिनट हो चुका है हमारे पराठे को सिकते हुए, अब पराठे को पलट के देखते हैं। तो देखिए इस तरीके से तो वाह क्या अच्छा एकदम कलर आया है। बहुत टेस्टी पराठा बन के तैयार होगा ये। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो मुझे लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखिए उलटते पुलटते हम अपने पराठे को अच्छे से सेक लेते हैं और देखिए सेक के तैयार है हमारा पराठा, बहुत टेस्टी। घर में सबको ही बहुत पसंद आएगा और टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी बन के तैयार है सुपर पराठा। तो खाने के लिए एकदम रेडी है, आप खाएं, आपके घर में सबको खिलाएं।